भारत के यशर्स्वी प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 130 करोड भारतवासियों के स्वास्थ हित में एक सपना देखा, सपना डिजिटल हेल्थ का, जिससे एक ऐसा भारत बने जहां हर भारतिय, चाहे वो देश के किसी भी कोने में हो, जरूरत पढ़ने पर स्वा स्वास्थ समाधान के लिए किसी पेपर वर्क, रसीद या किसी दूसरे व्यक्ति पर आश्रित ना हो, अब उसके मोबाइल में या कम्प्यूटर में ही हर वो डेटा हो, जिसका लाब उठाकर वो अपनी हर स्वास्थ समस्या का निदान कर सके, ये है नए भारत की नई उड नया अभियान आयुष्यमान भारत डिजिटल मिशन परची बनवाने की भागदोर तमान विकत हैं, नेश्टनल डिजिटल हेल्थ मिशन के माद्दम से अनेक मुसीबतों से मुक्ति मिलेगी और उत्तम स्वास के लिए हमारा कोई भी नागरी सही फैसले कर पाएगा ये ववस्ता उसे होने वाली है आज जब देश आजादी का अमरित महुत्सव मना रहा है, हर भारत वासी के लिए अमरित साबित होने वाले आयुश्यमान भारत डिजिटल मिशन को राश्ट्र को समर्पित किया जा रहा है अब हर देशवासी स्वेच्छा से अपनी युनीक हेल्थ आईडी प्राप्त कर सकेगा जिसमें उसका पूरा हेल्थ रेकोर्ड जैसे उसकी बीमारी की जानकारी, डॉक्टर द्वारा बताई दबा की जानकारी, लैब रिपोर्ट, दाखिले और डिस्चार्ज का सारांच होगा इस योजना से नकेवल लाभार्थी घर से ही किसी भी जगह के डॉक्टर्ज की जानकारी ले सकेंगे, बलके वो उन से अपॉइंटमेंट ले या टेलिफोन से परामर्श कर बीमारी के उप्चार के लिए सही दबा और सुझा भी ले पाएंगे इस जानकारी का डिजिटल रेकॉर्ड भी बन जाएगा, जिसको लाभार्थी अपनी सुविधा अनुसार किसी अन्य डॉक्टर से साजा भी कर सकेंगे लाभार्थी के स्वास्थ संबंधी सभी रेकॉर्ड पूरुन रूप से गोपनिया रहेंगे आयूश शमान भारत डिजिटल मिशिन के अंतरगत डिजिटल सूचियां होंगी जिन में अस्पताल, फार्मसी, स्वास्थ सुवधा केंद्र, डॉक्टर और सभी जरूरी लोगों को शामी किया जाएगा इसमें आधनिक चिकित्सा पद्धती के साथ स्राथ आयूश व अन्य सभी पद्धतियां भी शामिल होंगी यही नहीं अपने हेल्फ आईडी के जरिये देश्वासी देश की अन्य सभी स्वास्थी योजनाओं जैसे PMJ, RBSK, NICSH, NHM आदी से भी जोड सकेंगे स्वास्थ सेवा प्रदान करने वालों को आयूश शमान भारत डिजिटल मिशन, Ease of Doing Business के नए अवसर भी प्रदान करेगा ये बस एक मिशन नहीं, एक संकल्प है, भारत का करना काया कल्प है, स्वास्थ सेवाएं अब होंगी डिजिटल, स्वस्थ होगा भारत का कल आये डिजिटल स्वास्थ सेवाओं का लाब उठाएं, स्वस्थ और सुखी भारत बनाएं